Prabhas ने 17 साल पहले अपने करियर की शुरुआत की थी। इतने लंबे सफर में प्रभास के लुक में काफी बदलाव आया है। यहाँ तक कि कुछ तस्वीरों में तो उन्हें पहचानना भी मुश्किल हो जाएगा। प्रभास ने तेलुगु फिल्म ईश्वर से साल 2002 में डेब्यू किया था। इसके बाद वो कई सारी फिल्मों में नजर आए। हालांकि प्रभास को पहचान SS Rajamouli की फिल्म छत्रपति से मिली। तस्वीरों में देखिए प्रभास के लुक में पहले से कितना बदलाव आ गया है। चेहरे पर मासूमियत और सिर पर छोटे छोटे बाल वाली प्रभास की इस तस्वीर को देखिए। ये तस्वीर प्रभास की पहली फिल्म ईश्वर की है। इस तस्वीर की अगर अब के प्रभास से तुलना की जाए तो हो सकता है कि उनके प्रशंसक पहचान भी ना पाएं। प्रभास की छत्रपति फिल्म ने उन्हें अपार सफलता दिलाई। इस फिल्म में प्रभास ने रेफ्यूजी का किरदार निभाया था। इस फिल्म में प्रभास का अंदाज पहली फिल्म की अपेक्षा थोड़ा तेज तर्रार था। दर्शकों को प्रभास का लुक पसंद आया। इसके बाद प्रभास ने योगी और मुन्ना जैसी कई फिल्में की। प्रभास ने समय के साथ साउथ सिनेमा में अपनी जबरदस्त पकड़ बनाई है। उनकी फिल्में न केवल बॉक्स ऑफिस को मालामाल किया करती हैं, बल्कि धीरे धीरे लड़कियों के बीच भी उनकी पॉपुलैरिटी बढ़ गई है। इस बात का अंदाजा आप इसी से लगा सकते हैं कि बाहुबली में व्यस्त होने की वजह से प्रभास ने पिछले 5 साल में तकरीबन 6000 शादी के रिश्ते ठुकराए हैं। प्रभास ने कई सारी सुपरहिट फिल्में दी हैं, लेकिन बाहुबली ने तो सारे रिकॉर्ड तोड़ दिए। बाहुबली के लिए प्रभास को 1.5 करोड़ रुपए की कीमत के एक्सरसाइज की मशीनें फिल्म निर्माता की ओर से तोहफे के तौर पर दी गई थीं। वो प्रभास को मनचाहे रूप में देखना चाहते थे, जिसके अनुसार उन्हें वजन बढ़ाना था, लेकिन मोटा नहीं दिखना था। प्रभास को बाहुबली के लिए 25 करोड़ रुपए मिले थे। प्रभास का बाहुबली लुक प्रशंसकों को खूब पसंद आया। प्रभास की हाल ही में साहो फिल्म रिलीज हुई है। इस फिल्म के हिंदी वर्जन ने 4 दिन में 93 करोड़ रुपए का कलेक्शन किया है। अभी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अभी चैनल को सब्सक्राइब करें इसी तरह की चटपटी न्यूज़ देखने के लिए। फिर मिलेंगे मसालेदार खबरों के साथ। Bye bye.